आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं जब आप सोनी लिव पर अकाउंड बनाने की कोशिश करते हैं एंड सोनी लिव से OTP मंगवाते हैं तो इस तरीकी की प्रोब्लेम आती है इसमें हमाई OTP मिल नहीं रही या फिर OTP नहीं आ रही लोग इन नहीं हो रहा तो इस प्रोब्लेम को कैसे फिक्स किया जाए वो बताऊंगा तो वीडियो का इन तक देखें अगर आपको वीडियो इच्छी लगती है तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजेगा तो देखें सोने ले उपर अगर आपको OTP नहीं आ रही है तो इसके लिए सोलुशन के दोर पर आपको कुछ चीजे ट्राइ करनी है सबसे पहले यहाँ पर जो login वाला पेज है या फिर OTP डालने वाला पेज है यहाँ पर देखें लिखा है recent OTP ठीक है तो recent OTP पर आपको साथ बार दबाने का option दिया जाता है आप साथ बार recent OTP कर सकते है ठीक है तो यहाँ से हम जैसे इसके उपर करेंगे तो हमें OTP भेज दी जाती है या फिर OTP हमें send कर दी जाती है ठीक है बट problem क्या आता है कि यहाँ पर जो email ID जिस पर हम OTP मंगवा रहे है वो अगर email ID active email ID नहीं है या फिर हमारे phone में login नहीं है तो उस case में भी हमें OTP की दिक्कत आईगी या फिर अगर आप phone number से कर रहे है तो आप check कर लिजेगे कि आपने सही mobile number या पर फिल किया है अगर फिर काफी अच्छा network है अगर आपके phone में network कम है तो उस case में भी आपको इस तरह की की दिक्कत या फिर problem आ सकती है ठीक है तो उसे भी check कर लिजेगा अगर आपका फिर भी login नहीं हो रहा तो उस case में आप application को यहाँ से बंद कर देंगे ठीक है हमने अपसे application को पूरी तरह से जो है close कर दिया है हमें जो है sony live को app को बंद कर देना है उसके बाद आपको phone को अपने एक बार जो है restart करना है अपने phone को जो है बंद करके फिर से चालू करना है sony live app को फिर से खोलना है और फिर से आपको login वाले page में चले जाना है यहाँ से आपका जो भी है login ID डाल देंग उम्मित आप लोग समझ गए होंगे अगर आपको ये वीडियो ची लगती है तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा